Hello student, welcome to our YouTube channel Sanra advance education. आज हम कक्षा चार की हिंदी की पाठ्यपुस्तक रेशम का लेसन थर्ड पढ़ेंगे, जिसका नाम है झांसी की रानी की समाधि पर। यह लेसन सुभद्री सुभद्रा कुमारी चौहान जी द्वारा लिखा गया है, जो कि एक महान कवित्री रही हैं। इन्होंने और भी रानी लक्ष्मी बाई के बारे में कविताएं लिखी हैं। आज की जो कविता है वो रानी लक्ष्मीबाई की समाधि के ऊपर दी गई है और इसमें हम उनके बलिदान के बारे में कि किस तरीके से उन्होंने स्वतंत्रता प्राप्ति के समय पर बलिदान दिया, इस बारे में पढ़ेंगे। Let's begin the lesson. Lesson को शुरू करने से पहले हम इसमें आए हुए कुछ कठिन शब्दों के बारे में पढ़ेंगे। ये लेसन में आए कुछ कठिन शब्द हैं, जैसे समाधि, कब्र, स्वतंत्रता, आज़ादी, दिव्य, अलौकिक, लघु, छोटा, रण, युद्ध, गाथा, कहानी, अमिट, कभी न मिटने वाला। इसे ये ऊ की मात्रा हटा दी हट, हटा दीजिएगा, ये गलत लिखी हुई है। अमर गिरा मतलब अमर वाणी, अंतिम, आखिरी, लीला स्थली, कर्मभूमि, मर्दानी, शूर महिला, भग्न, टूटी हुई, मूल्यवान, मूल्यवती, निशीथ रात्रि, बानी, वाणी, चिर जो बहुत दिनों तक बना रहे, फूल, अस्थियां, स्मृतिशाला, स्मारक, ज्वाला, आग, मान, सम्मान, भस्म, राख, शूद्र, छोटा या तुच्छ, छोटे या तुच्छ, स्नेह, प्रेम। ये इस लेसन में आए कुछ कठिन शब्द थे। Let's begin the lesson. इस समाधि में छिपी हुई है एक राख की ढेरी, जलकर जिसने स्वतंत्रता की दिव्य आरती फेरी। मतलब ये जो समाधि है ये रानी लक्ष्मीबाई की है। इसमें रानी लक्ष्मीबाई के शरीर की राख है। रानी ने अपने शरीर का बलिदान देकर यहीं पर स्वतंत्रता स्वतंत्रता की आरती उतारी थी, अलौकिक आरती उतारी थी। यह समाधि, यह लघु समाधि है झांसी की रानी की। अंतिम लीला स्थली यही है लक्ष्मी मर्दानी की। मतलब ये जो समाधि है ये वही स्थान है, वही कर्म भूमि है, वही अंतिम स्थान है जहाँ पर रानी ने पुरुषों जैसी वीरता का प्रदर्शन करके, दिखा करके स्वयं का बलिदान कर दिया था।
यहीं कमी, यहीं कहीं पर बिखर गई वह भग्न विजयमाला सी, जिसके फूल यहीं सिंचित हैं, है यह स्मृतिशाला सी। इसमें जो कवित्री हैं वो कह रही हैं कि जो रानी है, मतलब उनकी समाधि के बारे में बता रही हैं कि अपने समाधि के आसपास ही रानी लक्ष्मीबाई टूटी सी विजयमाला सी बिखर गई थी, विजयमाला के समान बिखर गई थी। युद्ध भूमि में अंग्रेजों के अंग्रेजों की सेना के साथ बहादुरी से लड़ते हुए रानी के शरीर के अंग यहीं कहीं पर बिखर गए थे। उनके फूल यहीं सिंचित हैं, है यही स्मृतिशाला सी। मतलब उनकी जो शरीर है, शरीर के जो अंग हैं, अस्थियां हैं, वो इसी स्मारक में एकत्रित हैं, इकट्ठा हैं। सिंचित मतलब एकत्रित होना। सहे वार पर वार अंत तक लड़ी वीर बाला सी, आहुति सी गिर चढ़ी चिता पर चमक उठी ज्वाला सी। सहे वार पर वार अंत तक मतलब वह जो रानी थी वह अंग्रेजी सेना से, अंग्रेजों से अंत तक लड़ती रही, वार पे वार सहती रही। और एक तरीके से जिस तरीके से जो यज्ञ होता है उसमें आहुति दी जाती है, उसी तरीके से उसने अपने खुद का बलिदान करके एक आहुति दे दी, अपनी आहुति दे दी स्वतंत्रता संग्राम में, और एक ज्वाला के समान वह प्रज्वलित होती रही, चमक चमक गई, चमकती रही, चमक उठी। बढ़ जाता है मान वीर का रणभूमि में बलि होने से, मूल्यवती होती सोने की भस्म यथा सोने से। इसमें इस लाइन में जो कवियत्री हैं उन्होंने कहा है कि एक वीर का मान तब बढ़ जाता है जब वह रण, रण मतलब युद्ध में बलिदान हो जाता है। जिस तरीके से एक सोना होता है, सोने से ज़्यादा उसकी जो भस्म होती है, राख मूल्यवान होती है, उसी तरीके से जो समाधि है उससे कहीं ज़्यादा, जो इंसान है मतलब रानी है उससे कहीं ज़्यादा उसकी जो समाधि है वो ज़्यादा ज़्यादा होती है। और मतलब जो रणभूमि में बलिदान होने से वह उसकी जो कीमत है, मूल्य है, वो बढ़ जाता है। रानी से भी अधिक हमें अब यह समाधि है प्यारी, यहाँ निहित है स्वतंत्रता की आशा की चिंगारी। जो कवित्री हैं वो कहती हैं कि उनके समा, उनसे ज़्यादा हमें, मतलब जो रानी है उनसे ज़्यादा हमें यह उनकी समाधि प्यारी है, क्योंकि यहाँ पर इकट्ठी है, निहित है स्वतंत्रता की आशा की चिंगारी। कि जो लोग हैं, युवा पीढ़ी है, वो देखते रहे, उनको पता रहे कि किस तरीके से स्वतंत्र स्वतंत्रता प्राप्ति हुई थी, किस तरीके से जो रानी थी वह लड़ी थी, आशा की एक चिंगारी सी बनी रहे, स्वतंत्रता की आशा की एक चिंगारी सी बनी रहे।
इससे भी सुंदर समाधियां हम जग में हैं पाते, उसकी गाथा पर निषिद्ध में शूद्र जंतु ही गाते। इसमें कहा गया है कि जो रानी लक्ष्मीबाई है उनसे भी कहीं बहुत बहुत सुंदर जग में समाधियां हैं और भी समाधियां हैं संसार में, लेकिन उसकी गाथा, उसकी मतलब कहानी जो है, निशी निषिद्ध मतलब रात में शुद्ध जीव जंतु ही गाते, उसकी जो कहानी है या वहाँ पर जीव जंतु ही रहते हैं, उसकी जो कहानियाँ हैं वही वहाँ पर गाते रहते हैं, छोटे छोटे जो जीव जंतु होते हैं। पर कवियों की अमर गिरा में इसकी अमिट कहानी, स्नेह और श्रद्धा से गाती है वीरों की बानी। इसमें कहा गया है कि कवि, जो कवि हैं उनकी अमर गिरा मतलब उनकी अमर वाणियों में इसकी रानी लक्ष्मीबाई की अमर कहानियां रहेंगी। इसने श्रद्धा से जो वीर हैं, वीर वीर हैं, जो कवि हैं, वो इनकी जो वीर गाथा है उनको गाते रहेंगे अपनी वाणियों में। बुंदेलो हर बोलो के मुख हमने सुनी कहानी थी, बुंदेलो और हर बोलो के हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। बुंदेलो मतलब जो बुंदेलखंड के जो लोग हैं उनके मुंह हमने सुनी कहानी थी, उनसे हमने कहानी सुनी थी कि जो खूब लड़ी मर्दानी, जो झांसी वाली रानी थी वो बहुत लड़ी थी स्वतंत्रता संग्राम में, खूब लड़ी मर्दानी में तो झांसी वाली रानी थी। यह समाधि चिर समाधि है झांसी की रानी की, जो समाधि है ये चिर समाधि है, अनंत काल तक चलने वाली समाधि है, लंबे समय तक रहने वाली समाधि है, यह झांसी की रानी की है। अंतिम लीला स्थली यही है लक्ष्मी मर्दानी की, और यह जो है वो अंतिम लीला स्थली मतलब कर्म भूमि है लक्ष्मी मर्दानी की, जो रानी लक्ष्मीबाई है उनकी। तो ये था लेसन थर्ड क्लास फोर्थ का हिंदी का, और आज हमने इसमें एक कविता पढ़ी जो कि रानी लक्ष्मीबाई के बारे में दी गई है। अब इसमें जान लेते हैं कि हमने क्या सीखा। एक क्वेश्चन दिया है, बहुविकल्प प्रश्न। इसमें दिया है प्रस्तुत कविता में मर्दानी किसे कहा गया है? तो सुभद्रा कुमारी चौहान को कहा गया है, मंदरा को कहा गया है, रानी लक्ष्मीबाई को, या फिर सुखूबाई को। तो इसमें जो मर्दानी कहा गया है वो रानी लक्ष्मीबाई को कहा गया है। तो ऑप्शन गा is the correct answer of the question. Thank you very much. Video अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.